तो दालों में चने की दाल और तूवर की दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो आज मैंने बनाई है चने की दाल और तूवर की दाल को मिक्स करके दाल बनाई है जो कि बहुत टेस्टी बनी थी आप कभी भी इसको ट्राइ कर सकते हैं तो मैंने नचने की दाल को एक घंटा भिगो के रखा था और तूर की दाल को थोड़ा 10-15 मनिट बस इससे जादा मैंने नहीं भिगोया था तो यह भिगोने के बाद आप हम एक कूकर ले लेंगे और उसमें धाले डाल देंगे और पानी डाल के मतलब एक इंच उपर डालना है या फिर अगर आप मेजरमेंट से डाल रहे हैं तो जितनी धाल लिए उससे डबल से थोड़ा ज़्यादा पानी डालेगा चीक है उसमें पर हम तीच पंता टाल देंगे उसके बाद सिफ़ नमक रिखलदी टमाटा और हरी मेर्च मैर्ज के और वोड़ा मिक्स करें देना है और इसको थोड़ा साल तील डाल है क्शील झाल दया तो जब आप उपन करेंगे तो उसके बाद आप देख लीजेगा कि अच्छे से मतलब गली है दाल या नहीं हुई हो तो एक दो सीटी और आप दे सकते हैं उसके बाद हम इसको अच्छे से बॉइल कर लेंगे तो अगर पानी कम है दाल में तो थोड़ा और एड़ करके अच्छे से हम इसको बॉइल कर लेंगे और यह बॉइल करने के बाद इसमें थोड़ी से मिर्ची डालूंगी क्योंकि मैं को तड़का देना है तो यह देखे डाल दिया है और यह लाल मिर्ची के उपर यह देखिए और अच्छे से हम इसको भी मिक्स कर लेंगे और इसको भी थोड़ा पांच मिनट तक थोड़ा बॉयल होने दे या फिर पांच मिनट तक लो फ्लेम पे आप इसको होने दे अच्छे से जितना लो फ्लेम पे रखेंगे उतना टेस्ट का बढ़िया आता है और धनिया पत्त डाल देजिए और ये हमारी दल रेड़ी हो गई है आपको कैसी लगी हमारी रेसिपी ज़रूर आप कमेंट करके बताइए और बना की भी देखना ट्राय करके भी देखना की कैसी बनी है बहुत टेस्टी लगती है आप इसको राइस के साथ खा सकते हैं या पराठा आपको जैसे चाहिए आप एंजॉय कर सकते हैं और मेरे चैनल को प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले प्लीज और रेसिपीस के लिए नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूल झाल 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 झाल